पती जे देखतों क्या ताजे फ़ल लगे है इस पेड़ पे पेड़ से फ़ल तोड़के खाने का मज़ा ही कुछ और है मिल गया मज़ा आ गया ओए ये क्या इतना बड़ा आम विपती जे ये पेड़ अचानक से इतना बड़ा कैसे हो गया जाचू ये पेड़ बड़ा नहीं हुआ हम छोटे हो गए वह ये भूकांप कैसा है मेरा नया अविश्कार एक ही रात में बड़े से पेड़ बन गया इसके फल को खाते ही किसी भी इंसान का कद अंगूठे से भी छोटा हो जाएगा खोजी सिंग जी आपके पैलों के नीचे हम दाप जाएंगे अरे खोजी अंकल खोजी नीचे देख अब समझ में आया हमने ये फल खाया इसलिए हम छोटे हो गए खोजी से जी यहां देखिये यहां नीचे हमें ठीक की जी खोजी से घालो हाँ हाँ मैं अभी सीट्यों स्पिटल पहुंशता हूँ खोजी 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 तो हमें बिना देखे ही चले गए हम इतिने चोटे हो गए हैं कि खोजी तक पहुंच नहीं पाए जो सिर्फ एक मीटर की दूरी पर थे जरा सोच सिटी हॉस्पिटल तक कैसे पहुंचेंगे ओई पती जे चलते चलते मैं तो ठक गया जाचु वो रहा बस्टॉप यहां सकी बस सीधे हॉस्पिटल जाती है वे परपती जे बस्टॉप तो सडक के उस कनारे है और जिस तेजी से सडक पर गाडियां चल रही है इस सडक को पार करना नामुम्किन है अगली बस एक घंडे के बाद आएगी हमें इती देर तक इंतसार नहीं कर सकते हैं जीए डाण है जी घंडे चुह जल्दी से सबच्री की तरफ दोडबो और इसकी तेल को पकड़ो पती जे हम तो गलत दिशा में जा रहे हैं कोई बात नहीं चाचू हम सवारी बदल लेते हैं अब मचली को छोड़ दो ओके पती जे वी वो रही बास पती जे जब इन हीरो की चमक तो देखो इन्हें बेचकर में माला माल हो जाओंगा किसी ने मुझे देखा तो नहीं जंगल में नाश्ता मोर और शहर में कि चालाग चोर किसी की पकड में नहीं आता हाहाहा हाहाहा यह मैं क्या देख रहा हूं चाचा बदीजा इतने छोटे अवतार में बहुत सताया है तुम दोनोंने मुझे चाचा बदीजा आज मैं तुम दोनों को चीटी की तरह मसर्क्य रख दूगा कहां चले गये पती जे हमें तो चलाक चोर से दूर भागना था और हम तो उसी के कंदे पर कूद बैठे वही तो चलाक चोर हमें हर तरफ ढूंडेगा लेकिन वह अपनी बॉड़ी के उपर नहीं ढूंडेगा पड़े हो या छोटे ये चाचा बदीजा तो हमेशा मुसिबत खड़ी कर देते हैं मंगलू का फोन है हीरो की डील के लिए चाचा बदीजा को तो में भाद में ठून ही लूँगा पहले ज़रा इन हीरो की डिलिवरी तो करा हूँ हलो हा मंगलू बोलो हेलो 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 जी ये लग गया बंदू पीची को कौन कॉल मंगलू हीरे मेरे पास हैं तुम पैसे लेकर पुराने फैक्टरी में पहुंच जाओ ठीक तीन बजे समझे जंगल में नाचता बोर और शहर में चालाग चोर किसी की पकड में नहीं आता और बहाद्दूर जीप निकाल इस फोन के क्रॉस करेक्शन ने चालाग चोर का सही लोकेशन बता दिया से चल मंगलू अभे तक क्यों नहीं आया हमेशा तेरी करता है चाचु जल्दी से उस विंचाइम को पकड़ लो मंगलू चाचु अब इस विंचाइम पर उपर की तरफ जूल जाओ मेरा सारा मेकप खराब हो गया अब बहाद्दूर शीशा निकाल हेलो अब बंदूग्णी जी हम यहां है आपकी तोपिका उपर अब यह क्या हम चोटे होगे अब आपड़ी बूच भैंस की पूच यो तर चाचा भतीजा से पर इतने चोटे कैसे हो गए पर कोई बात नहीं मैं समझ गई यह सिर्फ खोजी की महरबानी हो सकती है हलो ओ खोजी फिर से कर दीना कोई गड़ड़ी चाचा भतीजा चीटी जितने छोटे हो गए जल्दी से एंटीडोट लेकर पुरानी फैक्टरी पहुंच जा मुझे पकड़ने आय थी बंदूक ने हैं पर याद रखना जंगल में नाश्टा मोर और शहर में चालाग चोर किसी की पकड़ में नहीं आता था कि चलो चाचु हमें बंदूकती जी की मदद करनी होगी ठीक है यह लोग कौन है कानून के हाथ और बंदूकनी की लाप से कोई ना बच सके है बंदूकनी जी मैं अंटीडोट ले आया हूँ पर चाचा बदीजा है कहां हाँ इन्ही दोनों ने हमारे एंधिल से शक्कर चुराई थी ना बगड़ोई ने हाथ ने ना पाए अरे हम कहां पास गए गौजी सेगी जी जल्दी से हम पर अंटीडोट डालो और हमें बढ़ा करो वो रहे चाचा बदीजा मैं अभी उनपर अंटीडोट डालता हुआ हुआ वो ऐसे छोटे-छोटे देशों में बड़ी-बड़ी बाते होती रहती है वो यह आज पता चला के इनसान की पहचान उसके काद से नहीं उसके दमाग से होती है पत्री जाए पत्री जाए पत्री जाए पत्री जाए पन्तूश नगर में है दो मतवाले दिखते हैं भोले भाले पर है ये हिमतवाले सब चोर चके इनके नाम सिकाबे जब साम दिये जाए तो सारे रस्ताना पे इंसे पंगा लेने का होगा पुरा नतीजा बड़े पड़ो की चुदी कादे चाचा और भदी जा चाचा अर्फटी जा, चाचा अर्फटी जा चाचा चाचा आर्फटी जानी हैं चाचा आर्फटीилось तानी है काuste में जा रूपण वास जा आर्फटी जा है झाल झाल